हाय एवरीबॉडी, आज आपका स्वागत है हमारी नेक्स्ट यूट्यूब वीडियो में, जो कि हम बहुत देर के बाद पोस्ट कर रहे हैं। आप ये लुक देख रहे हैं कितनी सुंदर है, इतना सुंदर मेटालिक लाइनर हमने क्रिएट किया है और ये है हमारी इंस्टा की प्रोफाइल जिसे आपको फॉलो करना ही करना है। और ये थी हमारी मॉडल जिसका बिफोर कुछ ऐसा दिख रहा है। इसकी ब्लैक आईज़ हैं और हमने इसकी छोटी सी आईज़ को बड़ा करने के लिए लेंसेज भी डाले थे, तो मैं आपको डाल के दिखाऊंगी। इससे पहले हमने अप्लाई किया है मॉइस्चराइज़र, जो कि हमने सेटाफिल का यूज़ किया है, सो that skin जो है वो अच्छे से हाइड्रेट हो जाए। एंड then उसके बाद हमने कंसीलर अप्लाई किया है आईज़ पे अच्छे से। हम लेंस डाल चुके हैं, लेंस जो हमने डाले हैं उसका शेड मैं आपको थोड़ी देर में बताती हूँ। उससे पहले मैं आपको दिखा रही हूँ जो मॉर्फी की पैलेट हम इनकी लुक को क्रिएट करने के लिए यूज़ कर रहे हैं। बहुत ही अच्छी मॉर्फी की ये पैलेट है, मॉर्फी के कलर्स सारे ही बहुत अमेजिंग होते हैं। मेरे पास सारी मॉर्फी की पैलेट्स हैं और थोड़ा थोड़ा ब्राउनिश ग्रे शेड लेके मैं ब्लेंड आउट कर रही हूँ अपनी मॉडल की आईज़ पे। एंड जो ब्रश यूज़ कर रही हूँ that is from Synora. As you all know कि मुझे सिनोरा के ब्रशेज़ बहुत अमेजिंग लगते हैं। आजकल इनके ब्रशेज़ वाइट कलर में आए हुए हैं जो मुझे बहुत पसंद है। तो थोड़ा सा शिमरी शैडो लेके मैं क्रीज पे वो पेंसिल ब्रश से कलर अप्लाई कर रही हूँ। मैंने पहले ही अपने माइंड में सोच रखा है कि इनकी मेटालिक ब्लूइश ग्रीन आउटफिट के साथ मैं मेटालिक लाइनर डेफिनेटली देने वाली हूँ। और थोड़ा सा रिकोड की पेंसिल के साथ हमने टाइट लाइन फिल किया एंड उसी के साथ ही हम लाइनर अप्लाई कर रहे हैं। थिक आई लाइनर मैं थोड़ा सा रिकोड की पेंसिल के साथ ही अप्लाई करके स्मज कर रही हूँ। ओके, सो हमने थोड़ा सा ही आईज़ पे शैडो दिया है बट लाइनर हमने काफ़ी थिक दिया है। अब ये लाइनर आप थोड़ी देर के बाद देखेंगे कितना सुंदर क्रिएट होके निकला है, बिकॉज़ मैंने इसके ऊपर एक शिमरी शैडो से ही मेटालिक सा कलर डिपॉजिट कर दिया, बिल्कुल उनकी आउटफिट के साथ का मिलता जुलता, जैसे कि आप पिक्चर में देख सकते हैं। ऐसी लुक क्रिएट करने के लिए हमने ऐसे पेंसिल ब्रश के साथ एक शैडो मेटालिक अप्लाई किया। मुझे थोड़ा सा लगा कि डल लग रहा है तो मैंने थोड़ा ग्लिटर फिल कर दिया है। आप चाहे तो इसके ऊपर ड्राई ग्लिटर्स भी लगा सकते हैं। मे बी मैं वो ड्राई ग्लिटर्स भी थोड़ी देर के बाद अप्लाई कर दूंगी। तो अगर आप ब्लैक देना चाहते हैं आईलाइनर जैसे मैंने दिया है वो भी दे सकते हैं, वो भी बहुत सुंदर लग रहा है। नहीं तो मुझे तो मेटालिक आईलाइनर ही देना था। सो मेटालिक आईलाइनर कुछ ऐसा दिखने वाला है। तो आपको फुल वीडियो देखनी ही देखनी है ये लुक पे पहुंचने के लिए। एंड आप प्लीज़ रिक्रिएट करके दिखाएं सो दैट मुझे पता चले कि मेरा यूट्यूब चैनल आपके सच में समझ में आ रहा है। तो अभी हमने एल ए गर्ल का एक ऑरेंज शेड यूज़ किया है, ब्रश हम सिनोरा का यूज़ कर रहे हैं, उसको अच्छे से फैला दिया है। फैलाने के बाद हमने एक सिमिलर कलर का करेक्टर यूज़ किया सो दैट उनका ऑरेंज ज़्यादा ना दिखे।
जो करेक्टर हम यूज़ कर रहे हैं ये फॉरएवर 52 का है और सारे ब्रश के साथ उसको अच्छे से ब्लेंड आउट कर रहे हैं पूरे फेस पे। और अब देख सकते हैं कि ऑरेंज बिल्कुल भी नहीं दिख रहा है। पूरा फेस मैंने जूम में रखा है कि आपको सब कुछ बहुत अच्छे से नज़र आए। सो फाउंडेशन हम यूज़ कर रहे हैं शनेल की। ये फाउंडेशन मैंने न्यूली ट्राई की है एंड ये मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आई बिकॉज़ इसकी कवरेज बहुत अच्छी है एंड फाउंडेशन बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट है। सिनोरा के ब्रश के साथ मैं अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ एंड आप देख सकते हैं कितना FLAWLESS BASE लग रहा है, ऑलरेडी बहुत शाइनी शाइनी लग रहा है। आईज़ बड़ी इनकम्प्लीट सी लग रही हैं बट ये थोड़ी देर ही लगेंगी। अभी हमने टू फेस का कंसीलर यूज़ किया है with the shade marshmallow and cloud. दो शेड्स में मिक्स कर लेती होती हूँ अगर मुझे लगता है कि मेरे पास एक पर्टिकुलर शेड नहीं है। एंड इसको हमने ब्यूटी ब्लेंडर के साथ ब्लेंड कर लिया है। मैं मोस्टली ब्रश यूज़ करती हूँ ब्लेंड करने के लिए, पता नहीं आज मैंने एक अकेले ब्लेंडर से क्यों ब्लेंड किया है। एंड थोड़ा सा मैंने अप्लाई कर दिया है ब्लशर एंड एकदम जोकर जैसा फेस हो गया है। बट आप देखेंगे ये जोकर जैसा फेस कितना सुंदर ट्रांसफॉर्म होता है। अभी जस्ट डरावना लग रहा है बट बाद में ये बहुत ही अमेजिंग लगता है। तो मुझे पता है आप लोग मेरी वीडियोस पर बहुत ट्रस्ट करते हो और आपको कभी-कभी कुछ-कुछ प्रॉब्लम्स होती हैं तो आप मेरे से पूछते हो, बट समटाइम्स मैं नहीं शेयर कर पाती। बट आज मैं आपको ट्राई कर रही हूँ कि सब कुछ बता डालूँ। एंड अभी हमने थोड़ा थोड़ा पाउडर यूज़ किया है हुडा ब्यूटी का एंड इसको हमने पफ़ी के साथ अप्लाई किया है। मैं पफ़ी के साथ भी अप्लाई कर देती हूँ, मैं ब्यूटी ब्लेंडर के साथ भी अप्लाई कर देती हूँ। एंड ऑल ओवर फेस पे बहुत प्यार से डैब कर चुके हैं पाउडर एंड साथ के साथ मैंने बेनिफिट का एक ब्लशर अप्लाई कर दिया है। थोड़ा सा हाइलाइटर भी मैंने अप्लाई कर दिया, वो भी सेम बेनिफिट ब्रांड का ही है एंड इसकी शाइन बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। आप बाद में जब फुल लुक देखेंगे आपको भी पता चलेगा कि ये कितना ज़्यादा शाइन करता है। अब थोड़ा सा आईज़ को बोल्ड दिखाने के लिए मैंने नीचे काजल दिया है एक फॉरएवर 52 की पेंसिल के साथ, उसी के साथ ही स्मज कर दिया है। और ये आईज़ थोड़ी देर के बाद आपको बहुत बिग एंड ब्यूटीफुल नज़र आएंगी। थोड़ा सा इनर कॉर्नर में हाइलाइटर दिया है सिनोरा के पतले ब्रश के साथ। उसके बाद हमने वी शेप भी बना दिया है इनर कॉर्नर में, सो दैट आईज बोल्ड के साथ साथ शार्प भी लगे। तो थोड़ा सा थोड़ा सा हमने शिमरी भी शेडो लगा दिया है। तो आईज स्मॉल थी, बहुत लोगों का एक क्वेश्चन था कि थोड़ा बिग करने का बताओ, तो बिग करने के लिए मैंने न्यूड पेंसिल अंदर यूज़ कर दी है ऑलरेडी। और आप देख सकते हैं कि आईज़ अच्छी लग रही है, बट जब तक आईब्रोज़ नहीं होती हैं आईज़ इनकम्प्लीट लगती है। तो आईब्रोज़ होने के बाद आपको लगेगा कि आईज़ कितनी ब्यूटीफुल लग रही हैं। इनकी आईब्रोज़ थोड़ी सी अप डाउन है, एक फ्रंट से थोड़ा डाउन है, एक थोड़ा सा अप है, बट अब हम ट्राई करेंगे कि ये थोड़ा सा बैलेंस्ड लगे। और लैशेज़ अभी हमने अप्लाई कर दी हैं। ये लैशेज़ मिंक लैशेज़ हैं फ्रॉम सिनोरा अगेन एंड ये लैशेज़ मुझे बहुत पसंद है। समटाइम्स मुझे हैवी आई लैशेज़ अप्लाई करना बहुत अच्छा लगता है, बहुत अच्छा लगता है। और आईज़ हमारी ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गई है, साथ के साथ थोड़ा ब्लशर क्वांटिटी मैंने बढ़ा दिया। एज you know कि मुझे ब्लशर देना बहुत अमेजिंग लगता है। थोड़ा सा ब्रॉन्जिंग करने के बाद मैंने लिप्स को पाउटी लुक दिया है एंड ये लिप्स आपको बहुत अमेजिंग लगेंगे because मैंने दो शेड्स इसमें मिक्स किए हैं। एक मैंने लाइट पिंक मिक्स किया है और एक मैंने टोटली लाइट न्यूड सा कलर मिक्स करा है लिप्स पे। एंड उसके बाद थोड़ा सा ग्लॉस अप्लाई कर दिया सो that face एकदम ग्लॉसी ग्लॉसी लगे। और अभी आप स्माइल देखेंगे कि स्माइल के बाद इनका फेस कितना ज़्यादा अमेजिंग एंड ग्लॉसी लग रहा है। सो गाइज़ ये हमारी आज की लुक थी। प्लीज़ हमारे चैनल को SCRIBE करें एंड ऐसी अमेजिंग लुक सीखें। बाय।